नमस्कार, स्वागत आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं काफ़ी ज़्यादा एक इम्पोर्टेंट इशू है, या कहें कि आज की डेट में काफ़ी ज़्यादा गरमाया एक विषय है, जहां पर ASI यानी Archaeological Survey of India ने अपनी रिपोर्ट पेश की, जिसके अंदर बोला गया जो Gyanvapi मस्जिद है वो कभी एक मंदिर हुआ करता था, उसकी जगह पर बनाई गई है। अपनी इस रिपोर्ट में ASI ने अपनी इस रिपोर्ट में जब ये बात बोली, Hindu Muslim को ये रिपोर्ट सौंपी गई, तब ये विषय काफ़ी ज़्यादा गर्मा गया है। तो आज हम अपनी इस वीडियो में देखेंगे कि इसकी शुरुआत कहाँ होती है, टाइमलाइन जो है हम यहाँ पर देखेंगे, फिर ASI रिपोर्ट को हम देखेंगे, साथ ही साथ एक एक्ट हमारे सामने आता है 1991 एक्ट। ये काफ़ी ज़्यादा एक इम्पोर्टेंट एक्ट है, इसको रद्द करने की भी मांग हो रही है क्योंकि ये अगेंस्ट ऑफ फंडामेंटल राइट्स क्या आता है, धार्मिक जो अपनी धर्म को मानने वाले जो लोग हैं, रिलीजियस जो फ्रीडम है उसके विरुद्ध ये काम कर रहा है। ये सारी चीज़ें हम देखने वाले हैं। साथ ही साथ हम एक और चीज़ देखेंगे कि क्या औरंगजेब ने जो काशी विश्वनाथ की मंदिर जो गिराया था, क्या इसके कोई एविडेंस मिलते हैं? ASI ने अपनी रिपोर्ट के अंदर वो एविडेंस भी दिए हैं, उन सब चीज़ों को भी हम देखने वाले हैं। तो यानी कि इस वीडियो में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें आपके सामने होने वाली हैं। और ये सारी चीज़ें ऐसा नहीं है कि मैं बोल रहा हूँ सिर्फ मैं ही ढूंढ के ले आया, ये आप जाएंगे खुद भी आप ढूंढ सकते हैं, न्यूज़पेपर के अंदर भी आप लोगों को मिल जाएगी। ये सब चीज़ें ASI यानी Archaeological Survey of India ने पेश की हैं, कोर्ट के अंदर पेश की गई हैं। कोई ऐसे ही नहीं है कि मैं गया बस गूगल के ऊपर मिला और मैंने वो चक्के आपके सामने रख दी हैं। क्लियर? तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ जो डाउनलोड कर सकते हैं, ताकि आप लोगों के सामने वो चीज़ें रहें, आप अच्छे से उन चीज़ों को पढ़ भी सकें। तो ASI यानी Archaeological Survey of India अपनी रिपोर्ट के अंदर कहता है कि 55 Hindu देवी देवताओं के स्कल्पचर जो है वो Gyanvapi कॉम्प्लेक्स के अंदर मिलते हैं। ASI अपनी रिपोर्ट में यह बात बोलता है कि जहां पर Gyanvapi मस्जिद मौजूद है वहां पर पहले कभी एक बहुत बड़ा मंदिर हुआ करता था, जिसमें एक central chamber हुआ करता था। वहां पर उस central chamber के north, south, east, west अलग-अलग इन चारों दिशाओं में भी एक-एक चैम्बर हुआ करते थे। अपनी इस रिपोर्ट में बोला गया काफ़ी सारी चीज़ें हमें मिली हैं। ASI ने इस रिपोर्ट में बोला है उनको काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें मिलती हैं जिसके अंदर साक्ष्य मिलते हैं कि वो वहाँ पर एक कभी Hindu temple हुआ करता था। क्लियर? तो अब सबसे पहले शुरुआत होती है कि ये जो ASI का सर्वे हुआ है वो हुआ कैसे? भाई किसी ने तो अपनी की याचिका डाली होगी ना कोर्ट के अंदर, ये सब चीज़ें शुरू कहाँ से होती हैं? तो मैं ज़्यादा पीछे से नहीं जाता हूँ, 2021-22 से इन चीज़ों को शुरू कर लेते हैं। ऐसा नहीं है कि 2021-22 में ये मामला जो गर्मा गया था, बहुत टाइम से ये मामला जो है वो गरमाया हुआ था। हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये केस चल रहे थे।
लेकिन सबसे ज़्यादा ये मामला गरमाया जब पांच महिलाएं, पांच Hindu महिलाएं जो हैं वो पूजा करने के लिए, माँ श्रृंगार गौरी की जो पूजा करने के लिए जो है वो जाती हैं, वो अधिकार मांगती हैं कि भाई हमें ना यहाँ पर जो Gyanvapi मस्जिद है इसके बाहरी परिसर पर हमें पूजा करनी चाहिए। देखिए यहाँ पर आप देखेंगे ना, ये रही आपकी Gyanvapi मस्जिद, यहाँ पर मंदिर भी बना हुआ है, लेकिन ये जो प्रेजेंट स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं ना, ये जो यहाँ पर मंदिर हुआ करता था, ये बात बोली गई है। तो यहाँ जो ये पांच महिलाएं जाती हैं कि भाई हमें पूजा करनी दी जाए, तो इस चीज़ को लेकर वहाँ के जो अ, मस्जिद कमेटी है वो एकदम अ, क्या कहते हैं एक्टिव होती है और वो ये कहती है कि यहाँ पर आपको एक 1991 का एक्ट का हवाला देते हुए इस मुकदमे की स्थिरता की चुनौती दे देती है। और क्योंकि पांच महिलाओं ने तर्क देते हुए कि भाई ये जो मंदिर है, सिविल सूट डाल दिया होता है कि भाई ये कह दिया होता है कि ये जो मस्जिद है वो मंदिर की जगह बना है। अब इस चीज़ को रोकने के लिए जो मस्जिद समिति है, मस्जिद कमेटी है, वो पूजा स्थल यानी कि जो एक एक्ट है हमारे देश में, place of worship special provision act 1991, इसका हवाला देते हुए इस मुकदमे को रोकने की बात कर देती है। अब सबसे इंपॉर्टेंट ये 1991 का एक्ट आता है हमारे सामने, ठीक है, इसको भी हम डिस्कस करेंगे। ये अगस्त की बात है, दो, एक, दो हज़ार इक्कीस अगस्त की बात आ जाती है हमारे सामने। अब 2022 में क्या होता है, 16 मई में जो स्थानीय अदालत है यानी कि जो लोकल कोर्ट है वो क्या करती है, एक वीडियोग्राफी, अ, सर्वे करवाती है उस ज-, जगह का, यानी कि Gyanvapi कॉम्प्लेक्स का। वहां पर क्या होता है कि उस वीडियोग्राफी संचन, अ, सर्वे में पता चलता है कि वहां पर एक, एक शिवलिंग जैसी संरचना दिखाई देती है, एक संरचना पाई जाती है जिसे Hindu पक्ष कहता है कि वो एक शिवलिंग है। जब ये शिवलिंग पाया गया था तब भी ये मामला काफी ज्यादा गर्मा गया था और Muslim ये पक्ष कह, Muslim जो पक्ष है वो ये कहता है कि ये जो आपको शिवलिंग दिखाई दे रहा है वो शिवलिंग नहीं है, वो एक फुवारा है। तो यहाँ पर अदालत ने इस चीज़ को देखा कि भाई यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा गर्मा गर्मी हो रही है, लोग एक दूसरे के ऊपर यही चीज़ कर रहे हैं कि वो शिवलिंग है, कोई कह रहा है कि वो फुवारा है। तो कोर्ट ने उस जगह को यानी कि जहाँ पर शिवलिंग पाया गया है, शिवलिंग जैसी संरचना पाई गई है, तो वहां पर क्या किया, उसको सील कर दिया, वहां पर सील करने के आदेश दे दिए। 20 मई में सुप्रीम कोर्ट ने जो मामला है वो जिला न्यायाधीश को ट्रांसफर कर देते हैं और सुप्रीम कोर्ट कहता है कि एक बार आप अपने स्तर पर इन चीजों को आगे बढ़ा लीजिए, बाद में मैं इसके ऊपर हस्तक्षेप कर लूंगा, इंटरवेंशन कर लूंगा, सुप्रीम कोर्ट ये बात बोल देते हैं। फिर वहां पर आते हैं हमारे पास सितंबर, Varanasi जिला एवं सत्र न्यायालय ने मस्जिद समिति की याचिका को खारिज कर दिया। वो एक याचिका डालते हैं कि भाई इस चीज को रोका जाए, उन्होंने इस चीज को खारिज कर दिया। फिर ये जो समिति है यानी जो Muslim समिति है वो इलाहाबाद हाईकोर्ट की तरफ रुख कर लेती है। अक्टूबर में Varanasi जिला अदालत ने शिवलिंग की एक साइंटिफिक सर्वे किया जाए, उसकी कार्बन डेटिंग की जाए, इसकी एक याचिका डाली जाती है हिंदुओं की तरफ से, उस याचिका को भी खारिज कर दिया जाता है। वो भी Hindu क्या करते हैं, इलाहाबाद हाईकोर्ट की तरफ अपना रुख कर लेते हैं। 11 नवंबर को सुप्रीम कोर्ट ने मस्जिद तक पहुंचने और नमाज अदा करने के लिए मुसलमानों के जो अधिकार हैं, अधिकारों को प्रतिबंध किए बिना, मतलब आप जाइए, आप नमाज कर लीजिए, आप वहां पर जा सकते हैं।
उस चीज़ को तो उन्होंने जारी रखा, लेकिन जहां पर वो परिसर के अंदर आपको शिवलिंग पाया गया उसको उन्होंने एक तरीके से बंद ही रखा ताकि जो है लड़ाई ना हो, कोई दंगे ना भड़क जाएं, उस चीज़ को लेकर उन्होंने बंद ही रखा वहां पर, ताकि वहां पर सर्वे किया जा सके या अपने पास उस डिसीजन को होल्ड करके रखा इन्होंने। ये 2022 के अंदर हो गया। मई 2023 में क्या होता है, इलाहाबाद हाई कोर्ट ने शिवलिंग की कि भाई कितना पुराना है उसके लिए कार्बन डेटिंग, साथ ही साथ साइंटिफिक सर्वेक्षण करने का वहां पर आदेश दे दिया। अब ये जो है इलाहाबाद हाई कोर्ट ने बोला, इसको लेकर भी यहाँ पर जो निचली अदालत है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, लोकल कोर्ट है, वहां पर भी ये सब चीजें चल रही थी, लेकिन उसको स्टे लगा दिया गया था। लेकिन अब हाई कोर्ट भी इसको मान लेता है। देखिए ये सब चीजें ऑलरेडी बहुत टाइम से चल रही थी, ये 2023 या 22 या 21 में चीजें शुरू नहीं हुई हैं, बहुत टाइम से ये सब चीजें चल रही थी। लेकिन ये मामला गरमाया जब वहां पर पांच महिलाओं ने जब एंट्री मारी। अब 21 जुलाई को वाराणसी जिला अदालत ने भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण यानी Archaeological Survey of India को मस्जिद परिसर के अंदर वैज्ञानिक जांच, सर्वेक्षण, खुदाई के लिए कहा और यह पता लगाने के आदेश दिए कि जहां पर वर्तमान स्ट्रक्चर है क्या वहां पर पहले कभी कोई मंदिर हुआ करता था या नहीं, इसके आदेश दे दिए जाते हैं। 24 जुलाई के अंदर जो आ, मस्जिद कमेटी है वो सुप्रीम कोर्ट में चली जाती है और सुप्रीम कोर्ट इसके ऊपर रोक लगा देती है। फिर मुझे फिर वहां पर 25 जुलाई में फिर जो ये मस्जिद समिति है वो जिला अदालत के आदेश के खिलाफ इलाहाबाद हाई कोर्ट में रुख कर लेती है। तीन अगस्त आ जाती है। तीन अगस्त को इलाहाबाद हाई कोर्ट ने मुस्लिम पक्ष द्वारा जो याचिकाएं, जितनी भी याचिकाएं होती हैं सबको खारिज कर देते हैं और ASI को एक दिन बाद अपने काम शुरू करने के लिए कह देते हैं। 11 दिसंबर को वाराणसी जिला अदालत ने ASI यानी Archaeological Survey of India को अपने जितने भी उन्होंने एविडेंस निकाले हैं उनको प्रस्तुत करने के लिए कहा कि आपको एक और हफ्ता दिया जाता है, आप एक हफ्ते के अंदर अच्छे से रिपोर्ट पेश करके हमें दे दीजिए। 19 दिसंबर को इलाहाबाद हाई कोर्ट ने ज्ञानव्यापी परिसर से संबंधित 1991 के एक मामले में मुस्लिम पक्ष की चुनौती को खारिज कर दिया, जिसमें यह दावा किया गया था कि मुस्लिम समुदाय ने संपत्ति पर अवैध रूप से कब्जा किया गया था। ये 19 दिसंबर हो जाता है। ये मई ये 2023 जो है आपके सामने यहाँ पर खत्म हो जाता है। फिर आ जाता है 2024। स्टार्टिंग में तो ये बात बोली गई थी कि जो रिपोर्ट आई है वो पब्लिक नहीं की जाएगी, लेकिन 25 जनवरी को कोर्ट ने जो ASI की जो रिपोर्ट है वो पब्लिक, मतलब कि एक तरीके से हिंदू और मुस्लिम दोनों पक्षों को सौंप दी। अब जैसे ये पक्षों के अंदर जाती है ऑब्वियसली वो चीज़ तो बाहर आनी थी। जहां पर मुस्लिम लिटिगेंट्स हैं, जो उनके लॉयर हैं, उन्होंने इस चीज़ को मानने से मना कर दिया कि नहीं, ये जो ASI रिपोर्ट में पाया गया है कि यहाँ पर पहले कभी Hindu temple हुआ करता था, ये गलत है। वो अपनी ये बात बोल देते हैं यहाँ पर। अब यहाँ पर एक तरीके से जैसे ही ASI ने अपनी ये रिपोर्ट पेश की, जब से ये एविडेंस निकाल के सामने लेकर आए, हिंदू पक्ष इसमें काफ़ी ज़्यादा मजबूत हो जाता है। तो ये एक टाइमलाइन होगी आपके सामने। अब बात करते हैं अब क्या होगा, ASI की रिपोर्ट में क्या बोला गया है, उसके बाद कोर्ट क्या डिसीजन लेगा, औरंगजेब ने कैसे ज्ञानव्यापी जो Kashi Vishwanath मंदिर है उसको कैसे गिराया था, कौन सा फरमान उन्होंने उसने जारी किया था, ये सब चीज़ें हम इसमें आगे देखने वाले हैं। तो अब आते हैं एएसआई की रिपोर्ट में क्या बोला गया। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपको पता चला गया कि एएसआई को क्यों लाया गया था, यानी Archaeological Survey of India को क्यों लाया गया था। इस बात के लिए लाया गया कि आप जाइए, आप पता करिए जो Gyanvapi मस्जिद जो बनी हुई है, क्या पहले वहां पर कोई Hindu temple हुआ करता था या नहीं। तो इन्होंने पता लगाया अपनी रिपोर्ट के अंदर। जैसे ही इन्होंने पता लगाया, कोर्ट के अंदर जाती है, कोर्ट अपनी रिपोर्ट जो हिंदू और Muslim दोनों पक्षों को दे देती है। दोनों पक्षों को देने के बाद ये रिपोर्ट जो पब्लिक हो जाती है। एएसआई ने पुष्टि की कि मस्जिद पहले से मौजूद मंदिर के ऊपर बनाई गई थी, जिसमें एक बड़ा एक चैम्बर बड़ा एक चैम्बर है और कम से कम एक कक्ष क्रमशः उत्तर, दक्षिण, पूर्व और पश्चिम में था। ये अपनी इस रिपोर्ट के अंदर बोला जाता है। तो अब ये जो रिपोर्ट लाती हैं वो कितनी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इसके ऊपर आते हैं। तो ये जो रिपोर्ट है वो विशेषज्ञों यानी एक्सपर्ट का ओपिनियन है। 800 पेज की एक एक्सपर्ट ओपिनियन एक पेज है आपके सामने, ये रिपोर्ट है आपके सामने, जो ये बात कहती है कि इस मस्जिद के पहले यहाँ पर हिंदू मंदिर हुआ करता था और ये हिंदू मंदिर के ऊपर बनाई गई। लेकिन ये रिपोर्ट जिन जिसने बात बोल दी कि भाई एएसआई की जो रिपोर्ट आ गई कि भाई यहाँ पर बोला गया कि मस्जिद जो है वो हिंदू मंदिर के ऊपर बनाई गई है, तो यही सब चीज़ सही हो जाएगा ऐसा भी नहीं है। इसको पूर्ण रूप से सही नहीं मान लिया जाएगा। अब इसके ऊपर सारी चीज़ें आगे बढ़ाई जाएंगी कि भाई देखिए यहाँ पर क्या होगा, अब सिविल मुकदमे स्टार्ट हो जाएंगे, अब गवाही के लिए यहाँ पर गवाह लाए जाएंगे, जिनसे क्या हो दूसरे पक्ष वाले क्रॉस एग्जामिनिंग करेंगे। क्रॉस एग्जामिन जो होते हैं ना कि तुम ये बोल रहे हो, क्यों ऐसा बोल रहे हो, ये क्रॉस एग्जामिन किया जाएगा। यहाँ पर फिर क्या होगा, हिस्टोरियंस आएंगे, आर्कियोलॉजिस्ट आएंगे, एपिग्राफिस्ट आएंगे, जो फैक्ट को विटनेस, फैक्ट सही है या नहीं उसके लिए विटनेस आएंगे, एक्सपर्ट विटनेस आएंगे, जो धर्म को जानने वाले जो लोग हैं वो यहाँ पर आएंगे, कोर्ट के सामने अपनी बातें बोलेंगे। ऐसा इसलिए सब चीज़ें होंगी क्योंकि बाबरी मस्जिद जन्म राम जन्मभूमि के मामले में भी एक चीज़ सामने आई थी, चूना सुर्खी। चूना सुर्खी के अंदर एएसआई ने निष्कर्ष निकाले थे कि भाई यहाँ पर चूना सुर्खी का यूज़ किया गया है, चूना का यूज़ किया गया है, जिसे सुर्खी कह रहे हैं। तो यहाँ पर जो Muslim समुदाय है उसने ये बात बोली थी, जो चूना सुर्खी है वो इस्लाम में बहुत टाइम से उपयोग की जा रही है, ये उपयोग करने वाली एक विशिष्ट सामग्री है, मटेरियल है। जहां पर हिंदू पक्ष की ओर से जो एक वरिष्ठ वकील थे, लॉयर थे, सी एस वेदनाथन, इस चीज का विरोध किया था। जो Muslim जो बात बोल रहे थे, जो अपना तर्क दे रहे थे कि भाई चूना सुर्खी जो है वो इस्लाम में यूज की जा रही थी, वो हिंदू यूज नहीं कर रहे थे। जहां पर इस चीज के ऊपर इन्होंने, वकील ने जो लॉयर है, इन्होंने विरोध किया और वहां पर विशेषज्ञों की गवाही का हवाला देते हुए इन्होंने बोला, यहाँ पर हिंदू पक्ष ने पुरातत्वविद सूरज भान के एक बयान पर भरोसा किया, जिन्होंने बोला इस चूना सुर्खी के बारे में कि जो आप चूना सुर्खी की बात कर रहे हैं, चूने के पानी का उपयोग जो वो तीसरी शताब्दी ईस्वी से तक्षशिला और पाकिस्तान में कुषाण काल के दौरान से उपयोग किया जा रहा है। आप कब की बात कर रहे हो भाई? दूसरी बात ये बोली कि पुरातत्वविद डॉक्टर जय मेनन ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि जो आप बात कह रहे हो चूना का, ये बहुत टाइम पहले निश्चित रूप से नवपाषाण काल से चूने के गारे का उपयोग किया जाता रहा। नवपाषाण काल यानी नियोलिथिक पीरियड, नियोलिथिक यानी कि एक तरीके से जो किसको कहते हैं वो एक पत्थरों का जो युग होता है वो लास्ट खत्म होने वाला होता है, उस युग के दौरान यानी 8000 से बयालीस सौ बीसी के टाइम की बात कर रहे हैं यहाँ पर कि भाई वो उस टाइम से यूज करते आ रहे हैं। तो इस चीज को उन्होंने एक तरीके से खंडित कर दिया। तो आप देखें ना कि ASI ने तो अपनी बात बोल दी, लेकिन इसके ऊपर दोनों पक्ष आ गए अपनी अपनी बात बोलने, और फिर वहां पर जो एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने अपने अपने ओपिनियन दिए। कोई एक ही रिपोर्ट के ऊपर फैसला हो जाए ऐसा नहीं होगा, इस चीज को ध्यान में रखना है आपको। हाँ, इससे क्या है कि Hindu पक्ष मजबूत हो गया। अब न्यायालय क्या डिसीजन ले सकते हैं? अनिवार्य रूप से अदालतों को यह निर्धारित करना होगा कि क्या ASI की जो रिपोर्ट है वो निर्णायक रूप से भरोसा किया जा सकता है या नहीं। एक तो ये सब चीज। फिर हमारे सामने आता है 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जो मस्जिद के धार्मिक चरित्र के लिए Hindu मंदिर के अस्तित्व का क्या मतलब है। ये बात क्या हुई कि, कि हमारे देश के अंदर 1991 का एक एक्ट आता है, ठीक है, प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट आता है 1991, जिसमें यह बात बोली गई थी इसके सेक्शन 3 और सेक्शन 4 के अंदर, इस 1991 के एक्ट के सेक्शन, सेक्शन 3 और 4 के अंदर ये बात बोली गई है कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जो मंदिर बना हुआ था और जो मस्जिद बनी हुई थी वो वहीं रहेगी, उसको तोड़कर कोई मस्जिद है उसको मंदिर नहीं बना दिया जाएगा और जो मंदिर है उसको तोड़कर कोई मस्जिद नहीं बना देगा। यहाँ पर ये एक्ट लाया गया था इस चीज को, यानी कि एक सेक्युलरिज्म को बनाए रखने के लिए यहाँ पर यह बात बोली गई थी। तो अब ये क्या होगा अगर इस रिपोर्ट का कर लें तो इस 1991 एक्ट का क्या होगा, यहाँ पर ये सब चीजें आती हैं। बाबरी मस्जिद जन्मभूमि के अंदर 2003 की जो ASI रिपोर्ट का हवाला दिया गया था, 2019 के अपने फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने इस बात पर पूर्ण रूप से भरोसा नहीं किया था कि भाई ASI की जो रिपोर्ट है वो बिल्कुल सही है, क्या इसी के ऊपर हम आगे बढ़ जाएं, ऐसा नहीं था। बहुत सारी चीज़ें हुई थी, बहुत सारे लोगों की वहां पर बहस हुई थी, बहुत सारे वहां पर एविडेंस लाए गए थे। अब यहाँ पर जो इस मस्जिद की बात करें, Gyanvapi मस्जिद के अंदर, तो ASI द्वारा जो निकाले गए जो, जो भी एविडेंस है उनको आधार मानकर एकदम नतीजे पर तो पहुंचा नहीं जा सकता। अब देखिए 12वीं शताब्दी के बीच जहां पर हम ये मंदिर का, शिव विश्वनाथ मंदिर की बात करते हैं, और 16वीं शताब्दी के अंदर ये मस्जिद का निर्माण हो रहा है, तो इसके बीच में 4 शताब्दियां बीत जाती हैं, तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा टाइम है। तो अब इस चीज़ को लेकर कोर्ट कहता है कि अभी तो हम पहले यहाँ पर जानेंगे कि इस संरचना के विनाश का कारण, साथ ही साथ क्या मस्जिद निर्माण के पहले मौजूदा संरचना को ध्वस्त किया गया था या अपने आप ध्वस्त हो गई थी, एक तरीके से ये, ये कहना चाह रहे हैं। इसके ऊपर उपलब्ध सबूत नहीं है, लेकिन यहाँ पर एविडेंस मिलते हैं, ऐसा नहीं कि यहाँ पर बोल दिया सबूत उपलब्ध नहीं है, एविडेंस मिलते हैं। अभी आप लोगों को जो औरंगजेब के द्वारा काफ़ी सारी चीज़ें जो की गई हैं, जो टेक्सचर मतलब कि किताबों के अंदर चीज़ें मिलती हैं, उनके बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगा जहां पर यह बात बोली गई है।
अब बात आती है कि भूमि का समाप्ति, भाई जो ज़मीन है वो किसके नाम की जाए, ऑब्वियसली जिसके नाम की जाएगी वो एक तरीके से सारी चीज़ें जो सिविल ट्रायल है, जो रूल है, जो एक कानूनी प्रक्रिया है, उसके दौरान ये सब चीज़ें की जाएंगी। ऐसा नहीं होगा कि भाई बस ASI ने रिपोर्ट दे दी और इसी के आधार पर सारी चीज़ें आगे बढ़ दी जाएंगी, ऐसा नहीं होगा। अब आगे का रास्ता क्या हो सकता है? देखिए आगे के रास्ते काफ़ी सारे हैं। सबसे पहले तो भाई क्या ये मुकदमा दायर किया जाना चाहिए, नहीं किया जाना चाहिए, इस बात को सर्वोच्च न्यायालय जो है इसके ऊपर निर्णय लेगा, क्योंकि यहाँ पर आपके सामने आता है 1991 का एक्ट। अब यहाँ पर ये सब चीज़ें 1991 का एक्ट आपके सामने आता है जिसमें बोला गया प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट। अब इसका जो भाग्य डिसाइड करेगा सुप्रीम कोर्ट ही, भाई यहाँ पर इस तरीके के मामले लाए जाएं ना लाए जाएं, इसका मेंटेनेबिलिटी जो है वो सुप्रीम कोर्ट डिसाइड करेगा। सेक्शन 3 और 4 मैंने आप लोगों को बता दिया है, जिसमें बोला गया है कि 1991 एक्ट के अंदर कि राम जन्मभूमि आंदोलन, देखिए राम जन्मभूमि आप कहेंगे कि 1991 एक्ट जो ये कहता है, जिसका सेक्शन 3 और 4 ये कहता है, जब देश आज़ाद हुआ था 15 अगस्त 1947 को, और उस वक्त जो मस्जिद बनी हुई थी वो वहीं रहेगी और जो मंदिर बना गया था वो वहीं रहेगा। यहाँ पर अयोध्या में जो राम जन्मभूमि यानी राम मंदिर है वो क्यों नहीं है, वहां पे तो बना दिया गया। तो यहाँ पर एक एग्जम्पशन रखी गई थी, भाई अपवाद रखा गया था राम, राम मंदिर को, क्योंकि इसके ऊपर तो बहुत टाइम से लड़ाई चली आ रही है। और ये बात भी है कि काशी विश्वनाथ के ऊपर भी काफ़ी टाइम से लड़ाई चली आ रही है। वहाँ पर 1984 के अंदर जो हिंदू महासभा हुई थी वहाँ पर यह बात बोली भी गई थी कि जो तीन मंदिर हैं मथुरा के अंदर, काशी विश्वनाथ मंदिर और एक ही राम राम मंदिर हो गया, तो यहाँ पर ये तीन मंदिर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। तो ये जो राम मंदिर है इसको तो एग्जम्पशन मिल गई थी, तो अब काशी विश्वनाथ मंदिर को क्यों एग्जम्पशन नहीं मिल सकती, एक तो ये मामला सामने आ रहा है। तो इस ये 1991 एक्ट जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उस वक्त काफ़ी ज़्यादा मामला गर्मा गया था और यहाँ पर ये एक्ट लाना पड़ गया था। अयोध्या में तत्कालीन विवादित ढांचा जो है एक तरीके से एकमात्र अपवाद था। ASI की रिपोर्ट शीर्षक मामले में महत्वपूर्ण नहीं है, क्योंकि 1991 अधिनियम द्वारा निर्धारित समय सीमा स्वतंत्रता की तारीख है। अब यहाँ पर एक चीज़ आती है कि 1991 एक्ट जो है जब से लागू हुआ तब से कोई मस्जिद या मंदिर होगा या नहीं होगा, कि भाई देखिए ये एक्ट कब आ रहा है, 1991 के अंदर आ रहा है ये एक्ट, तो 1991 के अंदर आ रहा है, तो क्या इसी डेट से कोई मंदिर जिस जगह बना हुआ है या कोई मस्जिद जिस जगह बनी हुई है उसको बदल नहीं सकते? नहीं, 15 अगस्त 1947 की डेट इसके अंदर रखी गई, तो ये भी काफी बड़ा इशू इसके अंदर निकल कर आता है। ज्ञानव्यापी जिला अदालत ने देखिए अब जो Muslim पक्ष है वो इस एक्ट का हवाला देते हुए कोर्ट के अंदर जो ज्ञानव्यापी जिला अदालत है वहां पर गए थे, उन्होंने कहा था कि आप इस मामले को रोक दीजिए। तब उन्होंने जो ज्ञानव्यापी जिला अदालत है उस याचिका को खारिज कर दिया था। और क्यों खारिज कर दिया था, सुप्रीम कोर्ट ने भी अपनी ये 2022 के अंदर मौखिक रूप से कहा था कि देखिए उन्नीस इक्यानवे का जो एक्ट है वो ये कहता है कि आप किसी भी मंदिर को तोड़कर, मंदिर को तोड़कर या मस्जिद को तोड़कर वहां पर किसी दूसरे धर्म का स्ट्रक्चर नहीं बना सकते, किसी दूसरे धर्म की कोई आप और चीज नहीं बना सकते। लेकिन आप वहां पर ये 1991 एक्ट ये तो नहीं रोकता ना कि कोई चीज यहाँ पर पहले बनी हुई थी, जैसे Gyanvapi मस्जिद की जगह मंदिर बना हुआ था, इसकी जांच की जाए नहीं की जाए, इस चीज को तो नहीं रोक सकते ना। ये उन्नीस सौ इक्यानवे के जो एक्ट है उसके अंदर ये बात नहीं बोली गई। तो हम कहीं पर भी सेक्शन थ्री और फोर के प्रावधानों का उल्लंघन कर ही नहीं रहे। हम तो वहां पर बस ये जान रहे हैं कि यहाँ पर पहले कौन से धर्म का मंदिर था या फिर यहाँ पर पहले क्या बना हुआ था, इस चीज की हम प्रकृति लगाने, प्रकृति का पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं। ये सब चीजें बोली गई यहाँ पर। अब इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने अपने प्रारंभिक मुद्दे पर निर्णय लेने के लिए अंतिम दलीलें सुननी अभी बाकी हैं। क्या उन्नीस सौ इक्यानवे का अधिनियम ऐसी याचिका दायर करने पर भी रोक लगाता है? अब तक केवल मौखिक टिप्पणियां ही इस तर्क का आधार बनी थी। अलग से उन्नीस सौ इक्यानवे जो एक्ट है एक संवैधानिक चुनौती भी हमारे सामने निकल कर आता है। काफ़ी सारे जो लोग हैं वो ये भी कह रहे हैं कि उन्नीस सौ इक्यानवे जो है क्या इसको मतलब बंद कर दिया जाए, इसको क्या रद्द कर दिया जाए। इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने पार्लियामेंट को एक कहेंगे कि संकेत भी दिए थे कि आप इसके ऊपर कोई निर्णायक वो लीजिए, <coughs> सॉरी, निर्णायक कदम उठाइए, यहाँ पर ये बात बोली। लेकिन पार्लियामेंट ने अभी तक कोई भी जवाब इसमें अंदर नहीं दिया है। अब ऐसी स्थिति में उन्नीस सौ इक्यानवे का अस्तित्व रहेगा या नहीं रहेगा, उदाहरण के लिए कभी चल के सोच लीजिए सुप्रीम कोर्ट ने इसे रद्द कर दिया या संसद की कोई ने इसकी कोई रिव्यू कर दिया, तो ऐसे में जो एएसआई की रिपोर्ट है उसका सिग्निफिकेंट ही बदल जाएगा, उसकी प्रासंगिकता ही बदल बिल्कुल बदल जाएगी यहाँ पर। तो ये उन्नीस सौ इक्यानवे का जो एक्ट है ये भी काफ़ी ज़्यादा मामला, इसका मामला जो है वो काफ़ी ज़्यादा गरमाया हुआ है। दो हज़ार उन्नीस में अयोध्या, अयोध्या फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा उन्नीस सौ इक्यानवे का जो कानून है वो संविधान की एक बुनियादी विशेषता है। अब सुप्रीम कोर्ट का एक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बयान है, वो इस चीज़ को उन्नीस सौ इक्यानवे को बेसिक फीचर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के साथ इसको जोड़ देती है। अब सुप्रीम कोर्ट के बयान आते हैं हमारे सामने, ये सारे आप देखेंगे ना वो सारे सुप्रीम कोर्ट के बयान ही हैं, जहां पर कोर्ट कुछ बातें कह रही है। जैसे कोर्ट ने बोला कि यहाँ पर राज्य यानी यहाँ पर मतलब है देश से, स्टेट यानी यहाँ पर कोई किसी पर्टिकुलर स्टेट यानी हरियाणा, पंजाब, राजस्थान ऐसे नहीं है, ये देश से बात कर रहा है, देश से इसका मतलब है। बोला कि भाई देश को एक ऐसा कानून बनाना चाहिए जहां पर संवैधानिक प्रतिबद्धता लागू की हो, जहां पर सभी धर्म की समानता और धर्मनिरपेक्षता यानी सेकुलरिज्म बनाए रखें और अपने संवैधानिक दायित्वों को क्रियान्वित किया जाए, जो संविधान की मूल विशेषता का एक हिस्सा है, यानी फंडामेंटल यानी कि एक बेसिक फीचर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है।
पूजा स्थल अधिनियम भारतीय संविधान के तहत धर्मनिरपेक्षता के प्रति हमारी प्रतिबद्धता को लागू करने के लिए एक गैर अपमानजनक दायित्व लगता है। यानी सुप्रीम कोर्ट कहता है कि जो एक्ट हम लेकर आए हैं, ये जो एक्ट आया है वो एक तरीके से सेक्युलरिज्म को बनाए रखने के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो किसी भी धर्म का अपमान नहीं करता है। इसलिए यह कानून जो है वो भारतीय राजनीति की धर्मनिरपेक्ष विशेषताओं की रक्षा करने के लिए बनाया गया एक विधायी साधन है, यानी इसको कानून के तहत बनाया गया है, जो कि बुनियादी विशेषताओं में से एक है, यानी कि जो एक बेसिक फीचर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन में से एक है। ये जो बात बोली गई है वो कोर्ट के बाद द्वारा बोली गई है। अदालत एक बात और बोलता है कि रेट्रोग्रेशन यानी नॉन रेट्रोग्रेशन यानी कि प्रतिगमन, यानी कि हमारे देश के अंदर कोई भी ऐसी चीज़ जो हमारे संविधान को कमज़ोर करती है, जो उसे खराब बनाती है, वो एक तरीके से ये वो चीज़ नहीं है, ये और इसको और अच्छा बनाता है। यानी जो एक्ट है वो संविधान को कहीं ना कहीं अच्छा ही बना रहा है, जिसमें धर्मनिरपेक्षता एक मुख्य घटक है। पूजा स्थल अधिनियम इस प्रकार एक विधायी हस्तक्षेप है जो गैर प्रतिगमन को हमारे धर्मनिरपेक्ष मूल्यों का एक अनिवार्य विशेषता के रूप में संरक्षित करता है। यानी कहीं ना कहीं कोर्ट ये बात बोल रहा है कि ये जो चीज़ें हैं वो यानी कि 1991 एक्ट है वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा सही है सेक्युलरिज्म बनाए रखने के लिए, धर्मनिरपेक्ष राज्य बनाए रखने के लिए ये जो 1991 एक्ट है वो बहुत सही है। अब सुप्रीम कोर्ट की तो ये बातें हो गई। अब सुप्रीम कोर्ट ने जब ये बात बोल दी तो अब एएसआई ने अपनी जो रिपोर्ट दी है, अब एएसआई में तो बोल दिया है कि भाई ये जो चीज़ें हैं यहाँ पर हिंदू मंदिर हुआ करता था, अब इसके ऊपर बहुत सारी बहस होगी, यहाँ पर कोर्ट के अंदर केस चलेंगे। अब सोच लीजिए हिंदू अब इसके अंदर अगर जीत के निकल आते हैं तो क्या वहाँ पर मंदिर बन पाएगा, नहीं बन पाएगा? अगर बन पाएगा तो 1991 एक्ट जो है इसका क्या होगा, क्या इसको रद्द करना होगा? ये काफ़ी चीज़ें हमारे सामने निकल कर आती हैं। अब आ जाते हैं कि औरंगजेब ने मंदिर तोड़वाया था, इतिहास में इसके क्या एविडेंस मिलते हैं। अब ये बात बोली गई एएसआई यानी कि Archaeological Survey of India ने कंक्लूड किया कि यहाँ पर जो मंदिर, ये जो मस्जिद बनी है, यहाँ पर पहले मंदिर हुआ करती थी और इसके साक्ष्य जो हैं वो काफ़ी जगह हमें मिलते हैं जो इस चीज़ का समर्थन करते भी हैं कि यहाँ पर पहले कभी मस्जिद हुआ, मंदिर हुआ करता था। सोलह सौ उनहत्तर का एक फरमान है। देखिए उस दौरान यानी सोलह सौ उनहत्तर के अंदर Kashi Vishwanath मंदिर को बगल में जो स्थित है एक मंदिर, मुगल सम्राट औरंगजेब ने आदेश दिया था कि भाई इसे तोड़ दिया जाए। अभी हाल ही में जो आप मंदिर आपने देखा ना, मैंने एक इमेज दिखाई जहाँ यहाँ पर मंदिर है, यहाँ पर आपको मस्जिद दिखाई दे जाती है। तो ये वाला जो यहाँ पर मंदिर हुआ करता था इसको मस्जिद मतलब इसको तोड़ने के आदेश जो है वो औरंगजेब ने दे दिए थे। सबसे लोकप्रिय प्राथमिक स्रोत अब कहाँ से हमें ये चीज़ें मिलती हैं? यहाँ पर हमें मिलती है मुस्तैद खान की एक मसाइर ई मसाइर ए आलमगीर में ये बात बोली गई, जो 1707 में औरंगजेब की मृत्यु के तुरंत बाद इसे लिखा गया था फारसी भाषा के अंदर। जो यहाँ पर एएसआई रिपोर्ट में जो एक हिस्टोरियन है जादूनाथ सरकार ने उन्नीस सौ सैंतालीस के अपने टेक्स्ट के ये, मतलब पाठ के अनुवाद का उल्लेख किया है।
इस्लाम स्थापित करने के लिए जिस तरीके से ये उत्सुक था औरंगजेब, उसने सभी प्रांत के जो गवर्नर हैं ये बात बोल दी थी कि भी जितने भी काफिर हैं जो इस्लाम को नहीं मानते हैं उनके स्कूल और उनके मंदिर को तोड़ने दिए जाएं, ये आदेश जारी कर दिया जाता है। ये बात किसमें बोली गई? मसार ए आलमगीर, ये 1707 में आ गई थी यहाँ पर। तो ये एक अत्यंत तत्परता के साथ इन अविश्वासी के धर्म की शिक्षा और सार्वजनिक अभ्यास को बंद किया जाए। देखिए यहाँ पर अविश्वासी के धर्म यानी हिंदुओं को वो एक तरीके से अविश्वासी धर्म मानता था औरंगजेब, अपनी इस बात को यहाँ पर बोला भी गया है। अब औरंगजेब ने बारहवें शासनकाल 9 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को जारी किए गए शाही फरमान के कारण काशी में विश्वनाथ मंदिर, मथुरा में केशवदेश, केशवदेव मंदिर दोनों को नष्ट कर दिया गया। अपने जादूनाथ सरकार ने औरंगजेब के इस काम को हिंदू धर्म पर हमले के हिस्से के रूप में व्याख्यात किया। अपनी एक बुक के अंदर औरंगजेब का संक्षिप्त इतिहास 1618 से 1707, यहाँ पर 1930 में ये बुक आई थी, उसके अंदर ये बात बोली गई। इतिहासकार आते हैं हमारे सामने एस ए ए रिजवी, वहां पर उन्होंने ये बात बोली औरंगजेब का जो शासनकाल है वो अकबर से काफी ज्यादा अलग था। भाई अकबर एक तरीके से को एग्जिस्टेंस माना जाता है ना कि वो हिंदू मुस्लिम को एक साथ लेके चलता था। यहाँ पर ये बात बोली गई ये अकबर से बिल्कुल अलग था। 1665 में उन्होंने हिंदू व्यापारियों द्वारा जो भी आयात पर मुसलमानों द्वारा दे, यानी एक तरीके से सोलह पैंसठ में क्या किया, हिंदुओं के ऊपर जो भी टैक्स है वो डबल कर दिया, सीमा शुल्क जो है वो मुसलमानों के लिए बिल्कुल फ्री कर दिया दो यहाँ पर। तो एक तरीके से हिंदुओं को कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं ये तो साफ स्पष्ट है कि औरंगजेब हिंदुओं को बिल्कुल पसंद नहीं करता था, उनको दबाने की, उनको मिटाने की, उनको मारने की कोशिश ही की है। जनवरी सोलह सौ उनहत्तर में प्रिंस आजम जो औरंगजेब का तीसरा बेटा था उसकी शादी थी। उसकी शादी के बाद जो है वो उसने और ज़्यादा चीज़ें जो है वो ऑर्थोडॉक्स यानी रूढ़िवादिता दिखाने का मौका ही नहीं छोड़ा, वो और ज़्यादा कठोर होता चला गया। उसने कहा मतलब औरंगजेब ने मंदिर और हिंदू शिक्षण केंद्रों को ध्वस्त करने का एक सामान्य आदेश जारी कर दिया कि भाई तोड़ दो। बनारस के प्रसिद्ध विश्वनाथ मंदिर, मथुरा के केशवराय मंदिर, जिन्हें दारशुकों ने पत्थर रोलिंग भेंट की थी, खंडर में तब्दील कर दिए गए। इस नीति को लागू किया गया कि यहाँ तक इस नीति को लागू भाई दूर दूर तक लागू कर दिया गया, यानी ईस्ट बंगाल हो गया, राजस्थान हो गया, दक्कन हो गया, यहाँ पर हर जगह यहाँ पर ये जो आ, कानून था औरंगजेब का, इसको लागू किया गया। राजनीतिक उद्देश्य, एक इतिहासकार आते हैं रिचर्ड ईटन, उसने अपना तर्क दिया कि सोलह सौ उनहत्तर का जो प्रमाण है सभी मंदिरों को तत्काल रूप से नष्ट किया दिया कर दिया जाए। ये कोई सामान्य आदेश नहीं थे, बल्कि ये उन संस्थानों को लक्षित था जहां एक निश्चित प्रकार की शिक्षा हो रही है, यानी कि एक पर्टिकुलर धर्म के खिलाफ उसने काम किया है, यानी औरंगजेब ने काम किया है। अपनी बुक के अंदर ये बात बोलते हैं रिचर्ड ईटन, बुक का नाम मंदिर अपवित्रता और भारत मुस्लिम राज्य, जर्नल ऑफ इस्लामिक स्टडीज 2000। इस बुक के अंदर ये बात बोली गई। ईटन ने मसाई माहिसिर ए आलमगीर की एक पंक्ति को इशारा करते हुए कहा कि औरंगजेब को पता चल गया था कि कुछ स्थानों पर और विशेषकर बनारस में जो ब्राह्मण अविश्वासी हैं, ब्राह्मण अविश्वासी यानी वो एक तरीके से हिंदू को अविश्वासी ही बोलता था, अपने स्थापित स्कूलों में एक झूठी किताबें पढ़ाते हैं और उसके काफ़ी ज़्यादा प्रशंसक हैं, छात्र हैं और इनके अंदर हिंदू और मुस्लिम दोनों ही शामिल हैं, जो दूर दूर से यहाँ पर लोग शिक्षा ग्रहण करने के लिए आते हैं। इतिहासकार सतीश चंद्र ने भी लिखा कि औरंगजेब ने मंदिरों को विध्वंसक विचारों के प्रसार के केंद्र के रूप में देखना शुरू कर दिया, यानी ऐसे विचार जो रूढ़िवादी तत्वों को स्वीकार्य नहीं करते हैं। अपनी एक बुक आती है मध्यकालीन भारत का इतिहास 1800-1700 2007 में इस बुक के अंदर सतीश चंद्रा जी ने ये बात लिखी। एक सिद्धांत यह भी है कि छत्रपति शिवाजी जो महाराज हैं वो आगरा में मुगल हिरासत से भाग गए। अब यहाँ पर भागने के बाद औरंगजेब को और ज़्यादा गुस्सा आया। उसने इस गुस्से का बद, मतलब बदला लेने के लिए क्या किया, काशी मंदिर को नष्ट करने के आदेश दिए। ईटन ने लिखा सोलह में बनारस में जमींदारों के बीच विद्रोह हुआ, जिनमें कुछ पर संदेह था कि उन्होंने शिवाजी महाराज को औरंगजेब से जो एक कट्टर दुश्मन थे वहां से निकलने में मदद की है। इतिहासकार ऑड्रे ट्रुस्के ने लिखा, औरंगजेब ने सोलह में बनारस के विश्वनाथ मंदिर का एक बड़ा हिस्सा ढहा दिया था। यह मंदिर अकबर के शासनकाल के दौरान राजा मानसिंह द्वारा बनाया गया था, जिनके परपोते जयसिंह सोलह में शिवाजी के शिवाजी को छत्रपति शिवाजी को मुगल दरबार से भगाने में मदद की थी। यहाँ पर यह बात बोली गई, औरंगजेब भारत का सबसे विवादित विवादास्पद यानी कंट्रोवर्शियल राजा का जीवन और विरासत 2017 में जो बुक आई है उसके अंदर ये बात बोली गई। चंद्रा इस बात से सहमत थे कि जो लोकल जो भी एक इश्यूज हैं, जो संघर्ष होते हैं औरंगजेब के साथ, एक तरीके से हिंदुओं का संघर्ष होता था, तो औरंगजेब क्या करता था, हिंदुओं से जो भी संघर्ष हो रहा है उनको दंड देने के लिए, एक तरीके से उनको वार्निंग देने के लिए, जो काफ़ी टाइम से जो Hindu टेम्पल हैं या फिर काफ़ी टाइम से बहुत पुराने हो गए वो मंदिर हो गए, उनको तोड़ना, उनके आदेश दे देता था वो। अब Gyanvapi मस्जिद का निर्माण किया गया। नष्ट किए गए मंदिर के स्थान पर जो मस्जिद है वो 1670 या 80 के दशक में बनाई गई थी। ट्रुस्के ने लिखा, खंडर की मंदिर के दीवार जो है वो इस इमारत का, इस मतलब की जो मस्जिद बनाई गई उसमें वो शामिल कर ली गई, और ये जो शामिल की गई यही एक तरीके से मुगलों का एक तरीके से विरोध शामिल हो गया। अब लोगों को पता चल गया था यहाँ पर नष्ट हुए मथुरा मंदिर पर बनी हुई शाही ईदगाह के विपरीत Gyanvapi मस्जिद का कोई संरक्षण अज्ञात नहीं है, मतलब मुगल दरबार के दस्तावेजों में इसका उल्लेख ही नहीं मिलता है जैसे शाही ईदगाह का मिलता है। वर्तमान Kashi Vishwanath मंदिर का निर्माण 18वीं शताब्दी में, आप देखेंगे ना साइड में जो आपको मंदिर दिखाई दिया गया था, आपको स्टार्टिंग में जो इमेज दिखाई थी, रानी अहिल्याबाई होलकर द्वारा मस्जिद के बगल में कराया गया था।
क्लियर? तो आज का जो टॉपिक है मुझे लगता है आप लोगों को समझ में आ गया होता कि इसके अंदर आपको एएसआई की रिपोर्ट, एक टाइमलाइन, साथ ही साथ औरंगजेब के द्वारा मंदिर को गिराया जाना, इसके लेकर एविडेंस, ये सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को कवर करा दी है। 1991 act, place of worship act, ये क्या है, इसको लेकर कंट्रोवर्सी भी हो रही है, काफ़ी ज़्यादा विरोध भी कर रहे हैं, कह रहे हैं कि ये हमारे फंडामेंटल के विरोध है, सुप्रीम कोर्ट इसका पक्ष भी ले रही है। इन सब चीज़ों को देखिए अब आने वाले टाइम में क्या होगा ये तो टाइम ही बताएगा। तो उम्मीद है कि आज की जो टॉपिक है वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। समझ में आया है तो मुझे कैसे बता सकते हैं, ऑब्वियसली लाइक बटन पर लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, और कुछ ज़्यादा ही पसंद आए हैं तो वीडियो को शेयर कर सकते हैं, चैनल को भी शेयर कर सकते हैं। पीडीएफ के लिए फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.